मद्द पिर्देश की एक ऐसी बच्ची जिसकी उम्र अभी सिर्फ सत्रा साल है उसको ऐसा होना राता है कि ना ही उसने कहीं से सीखा है और ना ही उसने ये हुनर कहीं से पाया है सिर्फ ये गौड गिफ्ट है उसको अपने मन से धीरे धीरे ये बनाना आ गया है वो किसी भी प्रकार की चित्र बना लेती है यहां तक कि उसको यह भी कहा जाता है कि वो एक चित्र कला कर लेती है चाहे वो राधा किष्णी की तश्वीर हो या भी कोई भी हो वो सारी पाहा के पास मौजूद हैं हम इनसे जानेंगे कि यह हुनर इन्हें कहां से आया है और वो आगे क्या बनना चाहती है मैं चोटी मूटी राधा कृष्ण की मूर्टी बना लेती हूं और बगीचे गार्डन गुडिया परिया जो मुझे अच्छा लगता है वो में बनाती हूं कहां ते सीखा है आपने यह साथ मैंने अपने मन से सीखा है मनला मुझे बहुत शौक था शुरूं से ही बनाने का तो मैं जब भी मुझे टाइम मिलता तो मैं बनाती रहती थी इसलिए मुझे बहुत शौक था तो मैं बनाती हूं इसका सामान कहां से लाती थी जो बनाने का वह वैसे तो मैं कॉपी किताबों में बनाती थी पैंसिल से और कलरों से कलर पैंसिल से फिर कुछ साल पहले मैंने यहीं पर बगल में एक जन की दर्वा दौरे में बनाये थे क्रिश्न जी तो उनमें थोड़े कलर मतलब घर में जो पैंटिंग के लिए आते ही कलर घर की पुत सब से पहली पैंटिंग कहा बनाई थी और कैसे बनाई थी अशी तो मैंने यहीं पर बनाई थी अपने बगल में एक जन की दीवाल पर फिर एक बगल पर और बनी थी फिर मेरी दीवाल पर घर की एक पैंटिंग बनाने में कितना समय लगता है आपके पहुट टाइम लगता है मेरी दीवाल की पेंटिंग मुझे पूरे एक दिन लगा था बनाने में लोग आते हैं गवाले आपको बुलाने के हमा यहां पैंटिंग बना लेकिन फिर वो आए नहीं और मैं फिर गई नहीं कहा तो था कि बना देना मेरी दोड़ी पेंटर तो बनना चाहती हूं पर बहुत खराब है जिसके कारण मैं कुछ अभी तक कर नहीं पाई आगे आगे पढ़ाई क्यों नहीं है मैंने बार वी कक्षा तक पढ़ा है और फिर पैसे नहीं होने के कारण हम दो लोग हैं मतलब बड़े बापा की लड़की है तो उनको साथ में बढ़ते हैं दोनों तो पैसे लगते इसलिए दोनों को मिला कर बहुत पैसे लगते हैं इसलिए नहीं पड़ा किस तरह का सपना है आपका आगे बढ़े में क्या मदद चाहिए कि मैं आगे चल कर कुछ बन सकूं ख़बर लहरिया आपकी ख़बर आपकी भाशा